जो इनके गुरु की मान सिकता है वही नरेंदर मोदी की भी मान सिकता है दलितों को ले करके क्योंकि सता में आज मनुवादी लोग बैठे हुएं और कौन से लोग राम की बात कर रहे हैं जो राम का चुनावी करड कर रहे हैं तो राम का इस्तेमाल करने वाले लोग, ये तथा कथित हिंदू पार्टी के लोग कहते हैं, कि हम राम को लाए हैं, अरे तुम्हारा बाप भी राम को नहीं ला सकता है, हाँ तुम राम के नाम पर वोट मांग कर सत्ता में आ सकते हो, लेकिर राम को तुम्हारा बाप नहीं ल असकता है अरे ये तो ऐसे लोग हैं जो मुह में राम बगल में छूरी रखने का काम ऐसे लोग हिंदू धरम पर काला धबा हैं इनका बहिशकार होना चाहिए नमस्कार मैं ब्यूटी गिरी राम भद्रा चारे ने जिस तरीके से एक समुदाय को अपमानित करने का काम क्या है और कहा है नीच कहा है और तमाम जो बाते कहीं उसको लेकर लगातार लोगों में गुसा बन रहा है और लगातार लोग आवाज उठा रहे हैं और इसी रामन की अपशब्दों पर देखिए दुर्भागय पूर्ण है कि आज एक तथा कते धरम के बहुत बड़े विद्वान जाती शूचक शब्दों से इस देश के बहुजनों को पुकारते हैं ये कहीं से भी धर्मार्थी तो नहीं हो सकते ज्यानी तो नहीं हो सकते क्योंकि संबिधान बिरोधी बात जो भी करेगा जो अपराद किश्रेडी में जो बात आती है उसको हम संत तो नहीं कह सकते हैं क्योंकि कोई भी धर्म इंसानियत सिखाता है भाईचारा सिखाता है और जिस तरीके से एक गद्दी पर इतने बड़े गद्दी पर बैट कर इस देश क दलितों को बहुजनों को गाली दिया जाता है जाती शूर्चक शब्दों का इस्तिमाल किया जाता है मुझे लगता है इनी कुछ चंद धर्म के ठेकेदारों से ब्रामनों से इस देश के ब्रामनों को खत्रा है क्योंकि आप देखिए कि ये किस तरीके से इस देश के धर्म को धुमिल कर रहे है क्या इस देश में दलित को रहने का अधिकार नहीं है आप उसको गाली देंगे अरे आप उसका सम्मान नहीं कर सकते हो आप अगर उसका सम्मान नहीं कर सकते हो दलित का तो आप मान तो मत करो आज तो मुझे तो ये कहना चाहिए और एक नियाएप्रिय इनसान होने के नाते में ये कहदा चाहता हूं कि इस देश के पाँच लाक हम बेटकर वाले संगठन कहा हैं, क्यों ने आंदोलन कर रहे हैं, क्यों ने S.C.S.T. का मुकदमा उस पे दायर कर रहे हैं, आज क्यों चुप बैटे हैं, हम बार-बा कह रहे हैं, जो भी इस देश के लोगों को गाली देगा, इस देश के जातियों को, वंचितों, शोशितों को गाली देगा, तो इस देश का नागरिक, इस देश का युवा, उसके खिलाफ खड़ा होगा, और चाहिए हो कितना भी बड़ा धर्म का ठेकेदार हो, चाहिए हो मानित करेगा उसको हम धर्म गुरु नहीं मानेंगे उसको हम जुर्मी मानेंगे अत्याचारी मानेंगे जी तो उनके गिरफतारी होनी चाहिए एफायार होनी चाहिए और ना केवल उनके उपर एफायार जो भी इस देश के लोगों को गाली देगा जो भी इस देश के सव्धान जीने का अधिकार है, संवान है, फंडामेंटल राइट है उसका जो हमारा देष का समविधान देता है, समविधान सम्मत है जो भी सम विरोधी बात करेगा और जो रेसिजम करेगा आज तो दुनिया में कानून है साहब रेसिजम के खिलाफ आज अगर आप इस देश में भी बहुत अच्छा कानून है लेकिन उसका पालन नहीं होता है क्योंकि सत्ता में आज मनुवादी लोग बैठे हुए हैं और SCST के मुकदमे अब भूल जाएए अब भारत में SCST के मुक में दायर नहीं होंगे क्योंकि अभी दो दिन पहले एक व्यक्ती जाकर के जिसको अभद्र गालिया दी जाती है जाती शूचक शब्दों से पुकारा जाता है अपमानित किया जाता है जब वो थाने में जाकर SHO से कहता है कि साहब मेरा केस SCST में रेजिस्टर करो तो SHO कहते हैं कि जहां आपको आहत हुआ है जिस जगह आपकी भावना आत हुए वहीं जाकर के आप केस करिए तो हम बार-बार कह रहे हैं कि इस देश की जो बाबा साहब की विचारधारा जो बाबा साहब ने सीचा था अपने खून पसीने से आज वो विचारधारा और सम्विधान खत्रे में है आज हमें जरूरत है अपने सम्विधान के लिए लड़ाई लड़ने के आगे आ करके जब जब जिसका सिशी ही मोदी हो तो उसके ग्रु कैसे होंगे इसका आप अंदाजा लगा सकते हैं और यही मानसिक्ता जो इनके ग्रु की मानसिक्ता है वही नरेंदर मोदी की भी मान सिकता है दलितों को ले करके वो तो अलग अलग दे रहे हैं आपॉर्चुनिटी दे रहे हैं क्यों नहीं नरेंदर मोधी जी जो है दुरोपती मुर्मू जो इस देश की पहली आदिवासी रास्ट पती हैं क्यों नहीं देश के मंदिर का अनावरन करा रहे हैं भाई क्यों नहीं प्राणपतिष्ठा करा मुर्मुजी से इतना महिलाओं का दलितों का अधिवासियों का सम्मान करते हैं तो मंदिर की प्राणपतिष्ठा में क्यों नहीं जो है उनको पूजा करने का अधिकार दे रहा है आप समझिये हाथी के दाथ खाने के और दिखाने के और बात यह कि वुन्हे पद्म से सम्मानित क्या गया और गूगल करें उनके अवर्ड और सम्मान की तो एक लंबी चौड़ी लिष्ट दिखाई देगी राम भद्राचारे की अवर्ड की और सम्मान की और भारत के जो सर्वस्रेष्ट अवर्ड होते हैं उसमें से एक पद्म विभूशन भी उन्हें मिला हुआ है देखिए दुनिया का आप सर्वोच सम्मान और अवर्ड ले लीजिए और आप अधर्मिक और अनैतिक बात बोलेंगे किसी को गाली देंगे तो कहीं न कहीं यह सारा जो अवर्ड और तमगा आपको मिला है उसको आप धुमिल कर रहे हैं हम यह कह रहे हैं कि आज क् है कि इस देश के लोगों को मानव नहीं समझा जाए क्या धर्म यह कहता है क्या गीता यह कहती है क्या रामायल कहती है कि कोई अगर किसी दूसरे वर्ड में पैदा हुआ है तो उसको अपमानित किया जाएगा उसको गाली दिया जाएगा उसका सोशन किया जाएगा कहा अगर हजारों साल के बाद भी जब हम 21 सदी में प्रवेश कर चुके हैं तब भी अगर धरम के ठेकेदार किसी एक जाती का सोशन करेंगे उसको गाली देंगे उसको मानवता कि खिलाफ जाकर के उसको जो है उसको देखेंगे तो मुझे लगता है कि ये धार्मिक व्यक्ति नह होई नहीं सकता क्योंकि धर्म ने हमेशा लोगों को जोड़ा है धर्म ने हमेशा धर्म धारन करने का विशह है और धारन करने कि जो राम को नहीं भज़ेगा वो नीज है देखिए जो मैं समझता हूँ कि जो मानव को मानव ना समझे वो नीज है क्योंकि राम को भजने वाला तो अंगुली माल भी था मरा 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 करके राम राम हो गया और उसको जो है उसका जीवन सुधर गया तो राम को आप किस त चुनावी करड कर रहे हैं जो राम के नाम पर वोट मांग रहे हैं जो राम को चुनाव का विशे बना दिया हमारे मरियादा पूरुशोत्तम श्री राम को राजनिती के खीचण में धकेल रहे हैं जो जो राम के नाम पर प्रोपोगेंडा फेला रहे हैं और ये आशा कर रहे कि 24 में चुनाव जीत जाएंगे यह तो राम का इस्तेमाल करने वाले लोग है राम को धारण करने के विशे हैं राम के मर्यादा को राम के आचरण को राम के स्वभाव को राम के धर्मिक कार्यों को उनका पालन होना चाहिए लेकिन यहां तो राम की तस्वीर को छोटा कर दि जाता है यह तथा कथित हिंदू पार्टी के लोग कहते हैं कि हम राम को लाएं हैं तुम्हारा बाप भी राम को नहीं ला सकता है हां तुम राम के नाम पर वोट मांगकर सत्ता में आ सकते हो लेकिन राम को तो तुम्हारा बाप नहीं ला सकता है मैं तो खुले सीना ठोक के कहता हूं इस बात को और एक बात और सुन लीजिए संक्राचारियों का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान एक सवाल और मेरा हो गया था कि इन बाबाओं का ट्रेंड चला हुए क्या कि एक समाज को अपमानित करना है किसी कभी जूते से पानी पिलाते हैं कभी अपने मासर जो है अपने पैर पे रखवाते हैं बागेश्वर बाबा को देख ले या इनको देख ले सब का यही जो है गिना चुना आता है कि एक समाज को अपमानित करके ही इनकी तो सल्ली जो मिलती है और दूसरी तरफ अगर आपके लिए कहें तो यह जो ओडियंस है वो यह भी कह सकती है कि एक पहले करता है और दूसरा लिपापोती करने के लिए आता है देखी ऐसा नहीं है देश में बहुत से ऐसे भी धर्माचारी हैं संत हैं जो बहुत दिव्य हैं जो अलौकिक हैं और जिनके अंदर शक्तियां है इस धर्म को आगे ले जाने की ऐसी ब करते हैं जो तथा कतित हिंदू धर्म के ठेकेदार आज बने हुए सरकारी पैसे पर मैं इनको बाबा नहीं मानता हूं और ना इस देश की जनता को ऐसे लोगों को बाबा मानना चाहिए बहुत से रामकथा वाचक हैं इस देश में जो अपना काम बहुत इमानदारी से कर रहे हैं और अपने जो धर्म का परचार है वो बिना किसी को आहत किये बिना किसी को अपमानित किये कर रहे हैं ये चंद मुठी भर लोग हैं और ये वही लोग हैं जो मनुस्मृति को मानते हैं जो वर्न विवस्था को मानते हैं जो मानव को मानव नहीं समझते हैं ये वही इनक आप धरम गुरु मानने की जो है चेश्टा मत कर दीजिए और इस देश का दलित भी इन मुठी भर लोगों को जो है वो हिंदु धरम का ठेकेदार न समझे ये लोग एक सरकार द्वारा पैसे पर काम करने वाले लोग हैं जाके देखिए ना ये जितने मठादीस मोधी मोधी क पांच गुना संपत्ती बाबा बागेश्वर से लेके और तमाम इन बाबाओं का बढ़ा है इसकी कोई जाच कराएगा अरे ये तो ऐसे लोग हैं जो मुह में राम बगल में छूरी रखने का काम एक साधवी है जो सांसद है वो कहती है कि देश का हिंदू चाकूत का धार कर ले क्योंकि इस देश के मुसल्मानों को काटना है अरे इससे बड़े शर्म ऐसे लोगों को हिंदू धरम जो है अपना पुरोधा मानेगा अरे ऐसे लोग हिंदू धरम पर काला धबा हैं इनका बहिशकार होना चाहिए बहिशकार होना चाहिए तो बड़ी बात कही इनों झाल झाल